Hello all, welcome to my YouTube channel. आज बहुत ही अच्छी वैकेंसीज के बारे में मैं आपको बताने के लिए यहाँ पे लाया हूँ। एंड लॉ ऑफिसर्स की वैकेंसीज हैं, Scale II की वैकेंसीज हैं। जितने भी लॉ ग्रेजुएट हैं, एलएलबी पास आउट हैं, उनके लिए काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी है। यहाँ पर आप देख सकते हो कि Law Officer Scale II की वैकेंसीज हैं एंड एससी कैटेगरी में थ्री वैकेंसीज हैं, एसटी कैटेगरी में वन वैकेंसीज हैं, ओबीसी में फाइव वैकेंसीज हैं, इवन ईडब्ल्यूएस में भी इसमें वैकेंसीज आई हुई हैं। और अगर हम अनरिजर्व कैटेगरी की बात करें तो यहाँ पे नाइन वैकेंसीज हैं, ट्वेंटी हमारी ओवरऑल वैकेंसीज हैं। तो ट्वेंटी वैकेंसीज Scale II के लिए बहुत ज़्यादा होती हैं। आई मीन अगर आप देखोगे तो आईबीपीएस ने जो आरआरबी Scale II का निकाला था वहाँ पर ही इसी के आसपास वैकेंसीज थी और ये वैकेंसीज सिर्फ एक बैंक में आई हुई है। अगर हम लॉ ऑफिसर्स की बात करें यहाँ पर तो Scale II की vacancy as you all know कि ट्वेंटी से थर्टी फाइव ईयर एज बैरियर दिया हुआ है। तो ये एक प्रकार से जो थर्टी प्लस या थर्टी के आसपास के बच्चे हैं उन लोगों के लिए काफ़ी अच्छी एक ऑप्शन है कि एटलीस्ट उन्हें एक चांस मिल रहा है एग्जाम देने का। और सबसे बड़ी बात यहाँ पर कोई परसेंटेज का क्राइटेरिया नहीं रखा हुआ है, सिर्फ आप एलएलबी पास आउट होना चाहिए, ठीक है। कोई परसेंटेज का ऐसा कोई क्राइटेरिया नहीं है, बस आप एलएलबी पास आउट होना चाहिए। और यहाँ पर एक कुछ एक्सपीरियंस की भी बात की गई है। एक्सपीरियंस में हम देखते हैं कि enrolled as a advocate with bar council and three year experience practice at bar. यहाँ पे जो उन्होंने एट बार लिखा हुआ है दैट मीन्स कि आपको किसी बार एसोसिएशन का मेंबर होना कंपलसरी है और वहाँ से जो एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट इशू होता है उसका ये एक्सपीरियंस ये लोग मानेंगे। नेक्स्ट अगर हम देखते हैं two year as a law officer in a legal department of a scheduled commercial bank और स्टेट गवर्नमेंट और अ पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग। तो यहाँ पर जो लोग scale one as a law officer work कर रहे हैं और उनको टू ईयर का एक्सपीरियंस है वो लोग भी इसमें एलिजिबल हैं। आई मीन अगर आप देखोगे ध्यान से तो थ्री ईयर का जो एडवोकेट है उनको एक्सपीरियंस दिया गया है और टू ईयर का जो ऑलरेडी वर्किंग है पब्लिक सेक्टर बैंकिंग में उनको एक्सपीरियंस दिया गया है। या यहाँ पर एक चीज रिटर्न है वेरी क्लियरली कि जो आपकी कट ऑफ डेट है, ठीक है, कट ऑफ डेट की अगर हम बात करते हैं तो ना थर्टी सितंबर 2021 यहाँ पर दी हुई है, ठीक है। कट ऑफ डेट का यहाँ क्या मीन्स है इनका कहने का कि आपको इस डेट तक सारे एक्सपीरियंस एंड आपकी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन कंप्लीट होनी चाहिए। नेक्स्ट अगर सिलेक्शन प्रोसीजर की बात करें तो यहाँ पे रिटन टेस्ट होगा, ठीक है, रिटन टेस्ट होगा और प्लस इंटरव्यू होगा।
प्री मेंस यहाँ कुछ नहीं है, सिर्फ एक सिंपल ऑनलाइन एग्जामिनेशन होगा। अगर हम सिलेबस की बात करें यहाँ पर, तो यहाँ पर ये हमारा लॉ से क्वेश्चंस आएंगे, यहाँ लिख देते हैं हम लॉ, ठीक है, एंड कंप्यूटर से क्वेश्चन आएंगे हमारे कंप्यूटर, एंड ये हमारी जी आई। क्वेश्चंस का हम देखते हैं यहाँ पर 60 क्वेश्चन आएंगे, 60 मार्क्स के, 20 क्वेश्चन 20, ओवरऑल 100 क्वेश्चन आ रहे हैं हमारे और 100 मार्क्स के। सबसे यहाँ पे मेन फोकसिंग पॉइंट है कि 60 मिनट का टाइम मिल रहा है। दैट मीन्स यहाँ पर एक चीज बहुत ज़्यादा प्ले करने वाली है कि आपकी स्पीड कितनी है, ठीक है। कई सारे क्वेश्चंस ऐसे होते हैं जो आपको अंडरस्टैंड समझने में, लैंग्वेज समझने में टाइम लगता है, तो जितनी ज़्यादा आपकी अंडरस्टैंडिंग की स्पीड होगी उतना जल्दी यहाँ पर आपको ज़्यादा से ज़्यादा मार्क्स सिक्योर कर सकते हो। और यहाँ पे अगर हम रॉन्ग आंसर की बात करें तो यहाँ पर 1/4 हमारा नेगेटिव मार्क्स लगेंगे। ऑनलाइन टेस्ट की अगर हम बात करें तो 22 जनवरी को, ठीक है, हमारा एग्जाम शेड्यूल है, और वो भी ये भी फिक्स नहीं है, टेंटेटिव है ये। आ, फिक्स जैसे ही होगा नोटिफिकेशन वो आपको पहले बता दिया जाएगा। और सेंटर की अगर हम बात करते हैं, अहमदाबाद, बेंगलुरु, भुवनेश्वर, भोपाल, चेन्नई, चंडीगढ़, दिल्ली, गुवाहाटी, हैदराबाद, जयपुर, कोलकाता, लखनऊ, मुंबई, पुणे, रायपुर, पटना, इतने सेंटर्स हैं। नेक्स्ट पॉइंट 5.7 को अगर हम देखें तो यहाँ पर जितने भी पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग में जो लोग काम कर रहे हैं या जो पीएसबीज में काम कर रहे हैं, उन लोगों को एनओसी लाना कंपलसरी है। At the time of interview आपको एनओसी चाहिए होती है। बट एनओसी का एक रूल भी है, एनओसी आपको आपका एम्प्लॉयर तभी देगा जब आप किसी अपर स्केल में मूव कर रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर आप स्केल 1 में जॉब कर रहे हैं और Scale 2 के लिए जा रहे हैं तो वो एनओसी आपको दे देगा। अगर आप Scale 2 से ही Scale 2 में जा रहे हैं तो कोई भी एनओसी नहीं देता है, बहुत ही रेयर चांसेस होता है। मोरओवर आपको इसको ध्यान से मैं इसलिए भी बता रहा हूँ कि काफ़ी सारे लोग ऐसे हैं जो ऑलरेडी स्केल 1 आईबीपीएस में लगे हुए हैं, तो उन लोगों को आप फॉर्म भरते टाइम ही अपने एम्प्लॉयर जो भी आपकी बैंक है उसको बता दें, उसके आपके एटलीस्ट आपका जो मैनेजमेंट है, आपका जो मैनेजर है, जो रिपोर्टिंग ऑफिसर है, उसको ये चीज़ कम्युनिकेट कर दें कि मैं ये Scale 2 का फॉर्म फिल कर रहा हूँ। क्योंकि कई बार प्रैक्टिकली ऐसा देखा गया, अगर आप उनको नहीं बताते हो तो वहाँ पर वो लोग एनओसी इशू नहीं करते हैं। अगर आपने एनओसी इशू उन्होंने नहीं की तो इंटरव्यू में बाद में प्रॉब्लम आने वाली है। तो I mean this is a very crucial point. वो 23 नवंबर है एंड हमारी क्लोजिंग डेट 17 दिसंबर है। एग्ज़ाम होने का जो टाइम अभी गिवन है टेंटेटिव वो 22 जनवरी है नेक्स्ट मंथ। तो ये भी हमारा एक तरीके से अभी टेंटेटिव है। और अगर हम क्रूशियल डेट जो हमारी कट ऑफ डेट थी वो हमारी 30 सितंबर, इस तक हमको एक्सपीरियंस होना चाहिए 2021 गिवन थी। तो ये Central Bank of India का specialist officer law officer scale two के वैकेंसीज हैं।
और मुझे पर्सनली लगता है ये काफ़ी ज़्यादा नंबर में वैकेंसीज हैं, अच्छी वैकेंसीज हैं, और अगर आप इसमें एलिजिबल हैं तो इसमें आपको ज़रूर अप्लाई करना चाहिए, अच्छी अपॉर्चुनिटी है। अगर आप स्केल वन में, खासकर स्केल वन में हैं ऑलरेडी और आप Scale 2 में मूव करना चाह रहे हैं तो उसके लिए बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है। बट आप ऑलरेडी कहीं ऐसी जगह जॉब कर रहे हैं जहाँ पे सिक्सटी सेवेंटी थाउजेंड या Scale 2 में लगे हुए हैं आरआरबी वगैरह में, तो ये उतना अच्छी अपॉर्चुनिटी आपको नहीं हो सकती। बट स्केल वन से नो डाउट Scale 2 में बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है। और जो लोग जिनको three year experience as a advocate है उनके लिए तो ये बहुत ही गोल्डन अपॉर्चुनिटी है। यहाँ पर आपने एक चीज़ और नोटिस की थी, एग्जाम में अगर हम देखते हैं तो कोई क्वांट नहीं है, ठीक है, ये चीज़ आपने नोटिस की होगी, यहाँ पर कोई क्वांट नहीं है। जीए कंप्यूटर एंड लीगल आपका जो लॉ का सिलेबस है वही आएगा, ठीक है। तो ये था आज का नोटिफिकेशन के बारे में। होप कि आपको ये वैकेंसीज अच्छी लगेंगी। जैसी ट्वेंटी थ्री को ये वैकेंसीज आएंगी मैं आपको अपने टेलीग्राम ग्रुप में अपलोड कर दूंगा। अगर आप लोगों ने ज्वाइन नहीं किया तो उसको ज्वाइन कर सकते हैं, Legal Pal के नाम से डालेंगे टेलीग्राम ग्रुप तो वहाँ पर आपको मिल जाएगा। Okay, so thank you so much.